जै शैनी देव, जै श्री कृष्णा, मेरी प्यारे बच्चों स्वागत करी हूं आपका हमारे सापताहिक राशी फल में, यह जो हफता है, यह आखरी हफता है जून महिने का, तो 24 से लेकर के 30 जून तक क्या-क्या घटना आपके साथ होने वाली है, क्या प्रिये रहेंगी, क राशी फल तो आप रोस देखते हो, क्या किसी ने आपको कभी बताया कि राशी इतनी जरूरी क्यों होती है, देखो राशी तब बनती है, जब चंद्रमा किसी घर में या किसी राशी में बैठता है, जहां बैठता है जनमकुणी में, उसी को हम अपनी चंद्र राशी कहते और वही हमारी सटीक राशी होती है आप चंद्रमा जो है वो मन का कारक है हमारा मन जिस ओर लगेगा मन जिस काम में लगेगा वही हमारा तन भी जाएगा वही से हमें धन भी आएगा वही से हम अपने सारे कारी जो है वो करेंगे तो इसलिए राशी बहुत जरूरी है क्योंकि वो मन को केंदर में लेकर के ही देखी जाते हैं और मन जहां तो आपका पूरा जीवन उसी दिशा में बढ़ने लगता है तो इसलिए राशी बहुत जरूरी है इसलिए आपको चंदर राशी के हिसाब से राशी फल देखना चाहिए जो हम आपको अपने चैनल क्रेहों की बात पर बताते हैं यह जो राशी फल है यह जोतिश की गर्णा उपर आधारित है और साथ में मुझे जो भी इंट्यूशन प्राप्त होता है जो भी आभाज शक्ति है उसके अनुसार मैं आपको बताती हूँ अब आप कहते हैं कि गुरुबा इस विशे में बताई उस विशे में बताई तो यह देखो मेरे हाथ में नहीं है मैं प्रभू से प्राथना करती हूँ कि मेरे द्वारा आप जो ही मेसेज भक्तों तक पहुंचाना चाहते हैं आप वो पहुंचाईए तो जो मुझे आता है सहज रूप से सरलता से वो मैं आप तक पहुंचा देती हूँ तो इसलिए मैं उनसे जिद नहीं कर सकती कि आज प्रभू एजुकेशन का बताओ आज प्यार का बताओ जो वो दे रहे हैं, जो मेसेज है, लेकिन ये मुझे ज़रूर विश्वास है वी तक पहुंचे हो तो आपके लिए कोईना कोई मेसेज़ ज़रूर होगा, इसलिए इसको लास् तक ज़रूर सुने मेश राशी वालों चलिए जानते हैं यह हफ्ता आपके लिए क्या ले करके आएगा एक तो इस हफ्ते में मुझे आप ताइम को अच्छे से मैनेज करते हुए दिखाई दे रहे हो आपकी ताइम मैनेजमेंट स्किल्स बहुत अच्छी हो जाएंगी कुछ नया हो सकता है आप अपने रोटीन में आइड करें या हो सकता है कुछ पूराने रोटीन में फेर बदल करें लेकिन ताइम को आप अच्छे से मैनेज जरूर कर पाएंगे जिसकी वज़े से लाइफ में ग्रोथ होगा इस हफ़ते में ग्रोथ होगा कुछ लोगों को दिखाई दे रहा है जिसे लोन में अगर अर्चन हा रही थी तो आपका लोन जो है वो सैंक्षिन हो सकता है लोन मिल सकता है या अपलाई करना चाहते तो इस हफ़ते में करिए जरूर आपको सफलता मिलेगी प्रेम समंदों की बात करें तो उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आपको हो सकती है अन्नेसेसरी लडाई जगड़े हो सकते हैं और आपके पार्टनर की विरुद आपको कोई बाते सुनने को मिल सकती है जिसके वज़े से आपका मन जो है वो थोड़ा सा तूटेगा मन थोड़ तो प्रेम संबंध जो है वो बहुत अच्छे नहीं है और किसी तीसरे की वैसे अच्छे नहीं है या तीसरा चौथा बंदा कुछ भी हो सकता है थोड़े एक्स्ट्रा लोग है आपके आसपास के जो आपके रिलेशन्चिप को लेकर की डिसकशन कर रहे है या आपको ऐसी बा कुछ लोगों को किसी की शादी की खबर मिल सकती है जो कि आपको लगे का रहे इसकी भी हो गए शादी इतनी जल्दी उमीद नहीं थी या फिर बहुत देर से हुई है चलो फाइनली हो गई तो उस विशे में आपको कोई शौक जो है इस हफते में मिल सकता है तो इसी कुछ चीज़े आपकी दिमाग में आ सकते हैं लेकिन रष्ट मत कीजें अच्छा है लेकिन रष्ट कोई डिसिजन ना ले, इंपल्सिजन ना ले, सोच समझ के ही करेंगे तो जादा अच्छा रहेगा जैसे कि देख पा रहे है कि कुछ परिवर्तन आप अपने जीवन में इस समय जरूर लेकर के आएंगे कुछ ना कुछ रोटीन में चेंज हो रहा है या कुछ ना कुछ काम करने के शैली में परिवर्तन हो रहा है तो थोड़ा चेंज के बादल तो है है बिजिनिस्मेन के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा अगर बिजनिस किसी चीज़ कर रहे हैं, वेपार है, काम है आपका, तो आपको अच्छा धन इस हफते में आपको मासकते हैं और लेंदेन चलता रहेगा, आपको खर्चे भी है आपके, लेकिन खर्चे से भाफिट इस हफते में बने का, जॉब के विशे में बात करें, तो कुछ किसी विक्ति का जो देख रहे हैं, उनमें से किसी की रिटारीमेंट इस हफते में होती दिखाई दे रहे हैं, कुछ जि count दिखाई दिखाई दे नहीं Hagdata की हाई गास देरहा है मैं आपकी इलकाई सकनी अपकी फैमिली इन पार्ट करें रहा है दु दिए जिए साफधान धान तो उसमें ध्यान नहीं देंगे, तो वही साफधानी है, वो अच्छा रहेगा, हर गुरुबार को हमारी यहां सिद्ध दर्बार लगाया जाता है, क्योंकि बिलकुल निशुल्क होता है, और उसमें बहुत सारे चमतकार होते हैं, एक और भग के साथ चमतकार हुआ है, चलिए जानते हैं, जैसनीदेव, मेरा नाम मेहा है, मैं दिली से आई हूँ, वीडियो देखके आई थी यूटूब पे, और गुरुमा बहुत अच्छी है, गुरुमा ने मुझे साही कर दिया है, और मैं आप सब से भी बोलते हैं, आप सब भी आये, हाँ पर कोई फीस नहीं लगता है, यह द सकते हैं, तो बहुत एक चेकलिस्ट बना लिजे पहले जाने से पहले और उस चेकलिस्ट के हिसाब से अपना समान चेक करके ही आप निकले, वरना थोड़ी दिक्कत आपको हो सकती है, इस समय में जिनको नीन आने में समस्या है, तो उनको थोड़ी सी और दिक्कत हो सकती, र बिल्कुल उसको अच्छे से तयार कर लिया है या आपको समझ में आ गया है आपने मानेज कर लिया कि कैसे क्राक करना इन चीजों को तो कुछ एजुकेशन की परपस में कुछ चीजें अच्छी आपके लिए दिखाई दे रही है अगर किसी का प्रॉपर्टी को ले कर लिया ह है या थोड़ा सा अतिक्रमन हो गया है या इस तरीके से प्रॉपर्टी को लेकर के कोई डिस्प्यूट है तो वो डिस्प्यूट जो है उसमें आगे बढ़ोतरी होते दिखाई दे रही है मतलब कुछ ना कुछ कोट की तरफ से या तो इंटवीन होगा या आप कोट में जा या फिर आपके फ्रेंच सर्कल में कोई लडाई जगडा हो सकता है और उस लडाई को वो लोग आपस में लडाई कर रहे हैं आप बचाने की कोशिश कर रहे हैं लडाई को रोकने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन सारा इल्जाम वो आप बेया जा रहा है तो उस चीज से आप मुझे लगता है अगर कोई लडाई किसी की होबी रही है तो इस अवते उस से दूर रहे है उसको जितना सुल्जाने की कोशिश करेंगे आप उल्टा उसमें उलच जाएंगे तो उससे थोड़ा दूर रहने की सला में आपको दूंगी सबसे पहले जॉब वालों की बात करेंगे तो जॉब वालों को कोई नया प्रोजेक्टिस समय में मिल सकता है कोई नया असाइनमेंट मिल सकता है कोई ऐसा काम मिल सकता है जिसमें आप अगर उसको फुल्फिल कर ले तो आपको कुछ ना कुछ इंसेंटिव या कमिशन या प्रापर्ली बिजनस कहीania, यह कुछ प्रॉब्लम आरही है और थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि आपके बिजनिस में जो भी एक परसन है जो मैनेज कर रहे है बिजनिस को आपके साथ-साथ तो वो थोड़े से बहुत जादा रूड हो रहे है कस्टमर के साथ तो वहां आपको थोड़ा ध्यान देने की जरूरत है अगर आप किसी भी प्रकार से अपना कोई बिजनिस कर रहे हैं इन्फ्लूएंसर हैं आप डिजिटल क्रियेटर हैं आप सोशल मीडिया पर आक्टिव रहते हैं यूट्यूब अगेरा चैनल है इंस्टाग्राम का पीच है फेस्बुक है तो वहां कुछ अच्छे कस्टमर को कि अच्छे लोगों के बीच में आप आसकते हैं कुछ लों के लिए कोई verified लोग भी उनको जो है इस समय में मैसेज कर सकते हैं या ऍहासा कोई पोस्ट आपका हो सकता है जो काफी सारी लोग को शेयर करने लगें तो दोड़ासा आप अ आप को एकल को लोगों की बीच में प वहाँ थोड़ीज तो, थोड़ीड हो जुख भी थोड़ीज क्यों सकती है स pourquoi, भिवक्षाइफ कशित तो ही चाहिए हो थोड़ीज नहीं सकती है लेकिन हाउग है, तो मुझे लगड़ा हैं, तो मुझे लगड़ीज से लिए तो कि यहनल है और भी प्रेस्टाइच को इतना में वेट आप आपको लग आकश्योट शुन bawा मैं लिव है करते हैं पष़ते हैं अगर आपको कोई व्यक्ति पस्संद है गुष हो जब करें कि पास इस वोग कोई पसंद है już समय में हुआँ आपको अगरा है चॉज हो रही हैं आपकोो एक से अभी कर में करें मारिज को लेकर को लेकर कि संदेऊ है डिए कि इस साथ अग़ कोग्ड़ करें Lag 1-2 पता लग जाएगा, तो वो काफी clarity आती ही दिखाई दे रहे है, कुछ emotional होते ही हिस हवते में आप दिखाई दे रहे हैं, अपना family में किसी के साथ कुछ हो सकता है, या हो निसे मेरा मतलब हैं, उनके सब को incident ऐसा हो सकता है जिसको देख कर के आप बहुत emotional हो रहें, maybe वो बहुत तो आप इमोशनल हो रहे हैं, तो फैमिली को लेकर के थोड़ा इमोशनल आसपेक्ट बना हुआ है, इस हफते में आपकी मुलाकात के कुछ दोस्तों से जरूर होगी या कुछ रिष्टेदारों से होगी, कुछ लोगों के साथ बैठ करके चाय नाश्ता करते हुए आप दिख बिजनस के बात करें तो बिजनस में अच्छा है, अगर पार्टनर्शिप में आपका बिजनस है, तो वहां थोड़ी खीचाता नहीं हो सकते है, किसी बात को लेकर के, या किसी पैसे को लेकर के, जैसे आपकी पार्टनर को अभी थोड़ी जादा पैसो की जरूरत है, तो व आप मुझे जाब दिखाई रहे है। कोई पार्टी है या कोई फंक्शन है, या कोई दिनर है, कोई खाना है कहीं तो आप ज़रूर जा रहे हो और वहां थोड़ी से हल्प करते हुए भी दिखाई दे रहे हो और कहीं न कहीं ट्रावल का आपका प्लान तो जरूर बनेगा, वीकेंड पे बने या कैसे भी बने लेकिन आपको जाना पड़ेगा, तो एक तो वो चीज दिखाई दे रही है, वर्क प्लेस की बात करें, तो वर्क प्लेस पे थोड़ा बोज जादा हो सकता है, या अगर हाउ जादा है, और वो आपसे हो नहीं पा रहा है, फिर भी आप बहुत स्ट्रेस करके उसे कर रहे हैं, तो वहाँ थोड़ा से आपको प्रॉग्लम होगा, बिजनिस की बात करें, तो जो लोग बिजनिस करते हैं, उसके अंदर काफी लाव होता दिखाई दे रहा है, अगर आप किसी बी तरीके से कोई सरकारी काम रुखा हुआ था तो इस हफते में वो चीज कम्प्लीट हो सकती है, यश पर तेज ही आ सकती है, उसका स्टार्ट हो सकता है, बहर्भ वहां से आपको रिलीव ज़रूर मिलेगा, इस हफते मैं आप सेविंस अपने लिए जरूर कर इसा दिखाई दे रहा जिस पर आपको काफी प्राउड होगा लव इन रिलेशनशिप के बात करें तो उसमें काफी सुधार आता हुआ दिखाई दे रहा है अगर आपका नो कॉंटाक सिचुएशन था तो हो सकता है इस समय में आपका जो पार्टनर है तो अपसे बात करें या आप उनसे बात करें इनिशेट दोनों में से कोई भी कर सकते हैं लेकिन बातचीत होती दिखाई दे रही है तो लव मैंटर के लिए यह समय बहुत अच्छा है साथ में भी घूमने जा सकते हैं समय एंज़य कर सकते हैं एक दूसरे को कमफ़ट दे सकत कुछ लोगों के पार्टन जो है वो मुझे रोते हुए दिखाई दे रहे हैं और हो सकता है आपसे माफी बांगा या इमोशनल हो रहे है या उनके लाइफ में कुछ ट्रगल चल रहा है जिसकी बज़े से वो इमोशनल है और आप उनको कंसोल कर रहे हैं आप उनको काफी दे फैमिली लाइफ की बात करें तो दो के अंदर थोड़ी निराश्य आपकर अग साथ सकती है अगर अगर मारीड है और आपका आप पैमिली नहीं प्रता है तो वहां कुछ निराश्य आपको लग सकती अपने पार्टन से क्यों हुए कि लो ए थ draft विक उत्क फ क्पहीं दिख प्रेडिंग अगरा कोई काम करते हैं तो भहला आपकी संभावना है और आप इन्वेस्मेंट करते हुए कि छूटधा-चूटधा डिशीच में के चीज में कार रहे हैं और इसमें इसमें हुए तो इस हमते भी हमेगास हुआ कुछ it अपलॉट खरीदने के लिए लाइंड करीदने के लिए पैसे जो हम दे सकते हैं काफी लोगों के लिए ऐसी ऐसी कुष्कवरी दिख रही है जो लोग अपने family में अभी तक contributing नहीं कर पा रहे थे मिल आप अपने family के लिए कुछ करना तुछ चाहते थे लेकिन करना ही पा रहे थे नौख्री नहीं मिल रही थी तो इस अधे आपको chance मिल सकता है कुछ ना कुछ चाहें, पार्ट टाइम आप करें चाहें, आपको थोड़ा सा स्टार्टिंग एक जॉब मिल जाए, नहीं कुछ ना कुछ आप जरूर ऐसा करेंगे, जिससे आप अपनी फैमिली का टेक केर करना स्टार्ट कर पाएंगे, एजुकेशन की बात करें, तो जो करेंगे, तो वहां थोड़ा मुझे लाने की जरूरत है आपको जो कर रहे हैं बिना सोचे, बिना इमोशन को मिक्स किये हुए, आप उसको करते रहें, वह कंप्लीट हो जाएगा, कुछ लोगों को जुखाम हो सकता है इस हफते में तो अपना सर्दी करनी से थोड़ा पचक मिल जुल के आप कोई काम कर रहे हैं, करकराशी वालों चलिए जानते हैं इस महिने का जो आखरी हफता है वह आपके लिए क्या ले कर आएगा, सबसे पहले तो उचे दिखाई दे रहा है अगर आपकी किसी से लड़ाई चल रही थी, किसी के साथ मनमुटाफ चल रहा था, क अपनी बात को रख पाएंगे, दूसरे को समझा पाएंगे, और कहीं न कहीं एक रेजलूशन पर पहुंचेंगे, तो आपकी अशांती से शांती से हफते में आती दिखाई दे रही है, तो सबसे पहले तो आपके लिए ये गिफ्ट है, आगे बढ़े तो इस समय में रेप अगर आपका बोलने का काम है, आप औरेटर है, आप बोलते हैं, वोकलिस्ट हैं, या किसी तरीके के मोटिवेशनल स्पीकर है, या खुद का आपका कुछ सोशल मीडिया पे इंफ्लूएंस है, और आपके विचाल लोग सुनते है, तो विचाल में और जादा पश्टता तो ये एक अच्छी चीज है, आपके करियर को लेकर के, जॉब को लेकर के, आपके वर्क को लेकर के, किसी प्रकार का एक्जाम अगर आप देना चाह रहे हैं, इस हफते में माली जो रिजल्ट आना है, या एक्जाम देना है, तो आपका डेफिनितली बहुत अच्छा ना तो आप उसको अपने उपर कोई सेविंग्स करेंगे जो जैसा चल रहा है उसे को चलते रहने देंगे और काम में अपना लगे रहेंगे तो बिजी कहीं न कहीं आप मुझे दिख रहे हैं ग्रोत का समेय हैं लेकन एक तरफ तो ग्रोत हो रहा हैं, मन थोड़ा सा उदास हो सकता है, या उदास पे ना कहूं तो फोड़ा detaach हो सकता है आपका चीजों से, अ क cabeça पा से बहुत समेय से जो नहीं कर पा रहे थो आपको खार रहे हैं, थोड़ा वह पाषण कोवास मिलें तर कि अधर तरीके का रूटीन है उस रूटीन को तोड़िये और निकलिये निकलिये जो नहीं करते हैं, तो भाहा थोड़ा सा उदासी पन या खाली पन या थोड़ा सा अकीला पन जो है वह दूर हो का इस समय में कुछ नई कपड़े खरीदे हुए आप मुंझे दिखाई दे र अगर वे जोड़ लेक वाहे ज़रेगा को आवा सकते हैं इस क्यों फ्योंट जरूर बन्वा सकते हैं, इस अगर अगर आप फ़ेक्डन हैं डिखायी देरा है की तोड़ा सा वो आपको कण्ट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन आपके भले के लिए ही होगा तो जैसा वो कह रहे हैं आपको इस समय वो कर लेना चाहिए उनके instructions को follow करना आपके लिए जाधा better होगा. education की बात करें तो यह काफी लोग मुझे रात में पढ़ाई करते हुए दिखाई दे रहे हैं और इया कोई नया course या तो आप अपने career को आगے develop करने के लिए कोई नया course कर रहे है या किसी नए course में Enrol कर और रात रात में जग के पढ़ाई करते हुए दिखाई दे रहे हैं लेकिन आपको आगे चल के फ्यूचर में पैसे में जरूर कर्वर्ट होगा लव और रिलेशनशिप की बात करें तो कोई तीसरा आपको डिस्टर्ब कर सकता है आपकी लव रिलेशनशिप में वो जबरदस्ती आपके रिलेशनशिप में आ सकते हैं या जबरदस्ती आपसे कोई बात करने की कोशिश कर सकते हैं आपके पार्टनर से बात करने की कोशिश तो अच्छा ही रहे का आइज में थोड़ा जलन होना या आइज में थोड़ा भारीपन होना चुबन होना इस तरह की चीजे रेडिशने सोना हो सकती है वरना ओवराल हेल्थ भी आपका अच्छा रहे का सिंगराशी वालो चली जानते हैं इस हफते में आपके साथ क्या होने वाला है सबसे पहले तो आप मुझे दिख रहा है कि कुछ लोग आपको कॉपी करने की कोशिश करेंगे आप जैसा कर रहे हैं आप जैसे ड्रेस अप हो रहे हैं आपका जिस तरीके का बोलने का तरीका है जिस तरीके से चलने का तरीका है तो वो लोग आपको कॉपी कर सकते हैं तो अगर आपका किसी भी तरीके का ऐसा काम है जहां आपने सीक्रेसी मेंटेन करनी है यह आप नहीं चाहते हैं कि आपके कोई कॉपी करे तो उस पर आपको थोड़ा ख्याल रखना पड़ेगा तो को इमिटेट कर रहे हैं, कॉपी कर रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, धन को लेकर के बात करें, तो कुछ परिवर्तन आप कर सकते हैं, मतलब कुछी तरीके की कोई इंवेस्टमेंट का चेंज आपकी लाइफ में आ सकता है, वरा कोई FD आपका समाप्त हो रहा है, या आपने कोई अपना लैंड बेचा है, या अपना कोई फ्लैट बीजा है, कोई माकान बेचा है, प्रॉपर्टी बेचा है, तो वहाँ से पैसा आरा है, लेकिन दूसरी जगे पर उसे इंवेस्ट कर रहे हैं, तो इस तरह की चीज है, अगर तो इसको इंप्लिमेंट कर रहे हैं, तो थोड़ा चेंज तो इस हफ्ते में जरूर करेंगे, तो आपका सफिशिंट बना रहे हैं, उसमें कोई दिकत नहीं है, इस हफ्ते में आप में बहुत हमत होगी, अगर आप कुछ भी रिस्की ट्राइ करना चाहते हैं, तो आप बिल इसी दुष्टी से देखते हैं, कि आपके लिए कुछ भी कर सकते हैं, तो वह चीज में परवत्री होगी, और जादा अगर कोई गुरू है, या कोई बोटिवेशनल स्पीकर है, उस तरह से हैं, तो वहां या लीडर है, या पॉलिटिक्स में हैं, तो वहां लोग आपको ल क्योंकि काफी सारी लोग आपसी कनेक्ट होने को तयार हैं, इस समय में माइंड में थोड़ा सा शोर आपके रह सकता है, क्या करें, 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 तो बहुत जादा माइंड में आपके शोर हो सकता है, या लोगों की बात पट पट उस काम को कर देचे, क्योंकि यह चैटर तो पूरे हफ्ते नहीं बंद होने वाली है लीगल किसी भी तरीके का मैंटर है या या लीगल में एंटर होना चाहरे थे तो एकदम किसमत आपकी पलतेगी और आपको अगर हेल्प नहीं मिल रही थी या अपकि चैञ्ज्च हो सकते है या अब जाकर कि अगर आप किसी और कोर्ट में प्तिशन फाल करनाशते है या अप कोई फीयर पाइन कीज्वcidos है तो कुछ है ज़ुआ कोई पूरे होगा लेकी予 या एसा कोई लग पता चल सकता इसे लो के बारे में जो आप अपनी व्यूज कर सके तो जिनका भी केस चलरा है या आप जाना चाहते है तो वहां कुछ परिवर्तन हो का लेकिन परिवर्तन आपके लिए अच्छा ही हो का बात करें, तो जूब आपका रहें ढ़र अगर फराइख तीम लीड से आपना है अपना इसी तरीके चीज़ को हैं, आपके नीचे नीचे क कुछ लोग हैं बच छजातें करें भाइखे बहुत अच्छी से चीज़ कर पाएंगी, बहुत अच्छी से श्याची करेंगी, और ग एक वाप आप आप नगे हो यह पुछ अपया है रिस्की मोवाप ले इस हावते बिजनस में और उसको लेकर कर आप तेंशन में रहेंगे बहुत आपको रातों में भी नहीं आरी, टेंशन ओरी, काफी रिस्की काम करने आप जा रहे हैं, लेकिन आप चिंता मत करिये, आपको पैसा दे करके जाएगा, तो टेंशन मत लो, पूरे मन से काम करो, फैमिली लाइफ की बात करें, तो फैमिली लाइफ अपकी बहुत अच्छी रहे की सुखद रहेगी, फैमिली से आपको सपोर्ट मेलेगा, खुशनोमा समय है, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं दिख रही है, लाव एं रिलेशन्शिप की बात करें, तो उसके अंदर कुछ लो कुछ ऐसा काफी लोगों के लिए दिखाई दे रहे हैं, तो एक नेक्स चेप पर बढ़ रहे हैं, हेल्थ की बात करें, अगर साइनेस का प्रॉब्लम आपको है, तो वहां प्रॉब्लम हो सकते है, सरदर्द थोड़ा सा दिखाई दे रहे है, इस सर का दिर्द आपका आता सबसे पहले जो मझे दिखाई दे रहा हो यह है कि आप किसी के बाती है, तो तोड़ा सा इनरजी से बाहर रहने की कोशिश कीजिए, और अगर आपका कWest सोशल मीडिया पर कोई पेज वगरा है आप कनेक्टेड हैं सोशल मीडिया से अपनी प्राइवेट लाइफ शेयर करते हैं वहाँ पर तो हो सकता है कोई व्यक्ति वहाँ पर बहुत ही हार्ष या हीड कमेंट्स करें जिसकी वज़े से भी आपका मन दुखी हो जाए तो वह थो थोड़ा सा गुसा जादा आएगा इस अपते में अपने काम को ले करके थोड़ा एग्रेसिव हो रहे हैं शायद कोई डेडलाइन आपको मीड करनी है काम पूरा करना है वह नहीं कर पा रहे आप और दूसरे भी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो उनके सपोर्ट महीं मिल रहा चोपाते हुए भी थोड़ा लोगों के लिए काफी योगों के लिए दिखाई दे रहा है अगर मैरेश के लिए प्रकोजल ढूण रहे है तो इस हफते में कई सारी प्रकोजल आपको देखने को मिल सकते हैं पिसमें से आपको चाटना मشकिल हो जाएगा, कि किस रिष्टे को हमें आगे बढ़ना चाहिएं, आप अपने लिए या अपने अपने मच्चे के लिए आप देख रहे हैं, तो काफी सारे रिष्टे से और अपने अप साथ को आ अप सकते हैं, या आप किसी dzisiaj साइट पर ऑइस तो काफी सारी रिष्टे आपको दिख सकते हैं लाकिन उसमें से ढूंड़ना थोड़ा कंफ्यूजिंग आपके लिए हो सकता है बिजनिस की बात करें तो बिजनिस में आप करेंगे तो बहुत अच्छा लेकिन कोई ऐसा व्यक्ति है वहां पर जो काफी जेलिस भी आपसे हो जाएगा तो थोड़ा सा तो थोड़ा सा वहां आपको केर करने की जरूरत है अगेन थोड़ा एगो से बाहर रहे हैं आपके लिए रहेंगे प्रूजिंग को बहुत बहुत बथ कर लेंगे लेकिन कोई व्यक्ति वहाँ जलिस आपसे जरूर हो का अगर मैरिड लाइस में आप हैं तो कुछ पता नहीं confusion आपको आ सकता है कोई आपको decision लेने में कोई दिक्कत हो रही है कोई decision आपको लेना पढ़ रहा है वो आपको बेटर है आपके लिए रहेगा तो इसके लिए जादा परिशान होने की जबद नहीं है तो उस चीज का ध्यान रखें लेकिन पैसा ग्रोथ आपका करता रहेगा इस समय में थोड़ा सा शत्रों से सावधान रहेंगे स्पेशली परोसी वो आपको थोड़ा तंग कर सकते हैं या आपके कोलीक्स जो है वो आपको तंग कर सकते हैं तो उनसे थोड़ा साफधान रहने की जरूरत है हेल्थ की बात करें तो आप थोड़ा देखवाल के कुछ खाईएगा कुछ फूड़ पॉइसनिंग हो सकती है आपको कुछ गंदा बाहर कर नहीं खाएंगे या घर में भी जो है न मताब एकदम साफ सुत्रा तरीके से कुछ खाईए थोड़ा सही या वाटर का ख्याल रख तो थोड़ा पूद पॉइसनिंग के चारंस आप इसहता है अदि करें तो एजू के बात करें तो आपको कही जाना पढ सकता है उसमाल दिख रहा है जिसटीशन by ब네 है और में लोग नौ के बारे में आप बाता बनाते दिखाईए दिखाई दे रहे हैं पता नहीं कियो थ », तो थोड़ा सा मुझे आप गॉसिप के पार्ट होते दिखाई दे रहे हैं इस समय में अपने एजुकेशन को लेकर के अपने पढ़ाई को लेकर के और थोड़े से कहीं जाना पढ़ रहा है तो जिसके वज़ से आप पूरा नहीं कर पाएंगे तो वहां भी थोड़ी सी प्र तो उस दिम्मेदारियों के वैसे आपको कोई दिकत नहीं है लेकिन हां थोड़ा सा आपको उक्यूपाई रह सकते हैं थोड़ा सा बीजी रह सकते हैं थोड़ा सा लग सकता है कि अपने आपको थोड़ा प्राइटी नहीं दे पारें अपने आपकी गोल्स को थोड़ा पु प्रेमी जोड़ा होता है उनके हेल्प करने का मौका बेले का साथ में अगर हम लव एंड रिलेशंशिप की बात करें तो लव एंड रिलेशंशिप जो है उसमें सुधार हो कुछ लोगों की पार्टनर उनको मैरिज के लिए भी पूच सकते हैं या आप मैरिज प्लान कर सकते हैं या आपकी बातचीत शुरू हो सकती है शादी के संबंध में तो वहां या आपको अगर आप अरेंज मैरिज के लिए भी किसी से मिल रहे हैं कोई से सेट अप आपका बन रहा है तो पहले उनसे मुलाकात करके उनके लिए आपकी पीलिंग्स डेवलाप होने लग जाएं कुछ बेटर सेल्स होती दिखाई देरी है आपके बिजनिस के अंदर और कुछ नया आप जरूर कर रहे हैं कुछ क्रियेटिव सा कर रहे हैं हलका सभी मतब चेंज लेकर आ रहे हैं तो उससे चीजें जो है वह आपके लिए शिफ्ट हो रहे हैं पैसा बढ़ रहा है आपको कि नोग बे बні भी अच्छा बना रहे हैं सोड़े से कोवर्कर्स जो है यो थोड़े आप से जयलिस हो सकते हैं क्वचि शायद आपको क्योंको कोई एक्स्ट्रा कमिशिं मिल रहा है या कोई लोई है बोनुस मिलेया है यद और आपको एक्स्टा कोया एक ट्रियतंट आपको दीया चाहर है आपको ओटसमें लोज का अपकी डेखर है और चुप-चुपार्च ने कि हुआ जानने की खरिशिट है तो यद वह कोशिश क्र आप अन्य उम्हों को पाएंगे लेकिन गो पर काम करने का आपको मुपका मिले का उसकी वजह से भी जो अधर इंपलोईस है या जो सीनियर इंपलोईस है जिनको नहीं अभी तक ग्रोथ मिला है तो वो तोड़े जैलेस आप से हो सकते हैं इस समय में जैसे बता थोड़ा work balance, home and work को थोड़ा balance करके चलना पड़ेगा तो थोड़ा सा आपको priorities देखनी पड़ेंगी उसी साथ से खर्चे मैनेज करने पड़ेंगी पैसा तो आ रहा है लेकिन खर्चे भी साथ साथ ला रहा है और especially घर को ले करके घरवालों को ले करके थ उस समय थोड़ा सापको तकलिफ हो सकता है कि जहां से पैसा रहा है वहां जा रहा है और थोड़ी जिम्मेदारी बढ़ गए तो उसे एजस्ट करने में थोड़ा समय लगएगा लेकिन हो जाएगा इस समय में कॉंटक्स जो है वो आपकी ज्यादा बढ़ सकते हैं और वो उ क्लाइन्ट बन सकते हैं या वो आपके आ सकते हैं आपके आपके बास आ सकते हैं और काफी कॉंटाक्स आपकी बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं हेल्थ की बात करें तो ठीक रहेगी रादर आपको इस हफते में कुछ ऐसा स्पेशल पावर भी होगा कि अगर आपके घर में कोई बीमार है या कोई आसपास में बीमार है और आप उसको कोई दवाई बता दो या आपको इसको जड़ी बूटी बता दो या आपको कोई ऐसा आपको जल्दी ठीक कर लोगे तो ऐसा कुछ योग आपके लिए बन रहे है तो किसी को अगर एडवाईस देना हो तो जरूर दीचेगा एजुकेशन की बात करें तो आपको अफसर मिल सकता है कुछ आपको आपको जैसे कुछ स्टूडेंट आपको मिल सकते हैं जिनके सेम आपको और सेम एक्जाम कर लोगोा थाद करना चाहरे है तो काफी एक्जाम के ओपर चर्चा हो सकते हैं कुछ साथ मने भी चाने भी जा सकते हैं तो काफी चर्चा ओडिप्स्क्शन होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है और थोड़ से इमोशनल आप उना सकते हैं तो बहुत सारी चीज़ आपकी एक साथ चलती रहेंगी तो वहां तो फोकस आपको बनाए रखना है कि अभी मुझे यह काम करना तो इसी पर फोकस करना है लाश्य क्राशी चानते हैं यह थाले कर एंकि्या बएता लिए डिख्ता इस कोई वयकती आपको बहुत चाई है जेसी शहाली और वन को असली गळार बने लिकिन आप पराटन स्टॉकाष कर निए थोड़ी से टॉक्सिक लोगों के साथ मुलाकात हो सकती है इस हफते में लेकिन आप उनको के सामने बहुत स्ट्रॉंग रहेंगे और उनको कॉट आफ कर लेंगे लेकिन किसी ना किसी के बारे में यूल रियलाइस की है व्यक्ति ऐसा है जो हमें बहुत समय से देख रहे हैं फॉलो कर रहे हैं उनकी नियत बहुत अच्छी नहीं है तो वह आपको रियलाइस तो इस हफते में हो ही जाएगा इस हफते में अगर हम सबसे पहले हेल्थ को देख लेते हैं, तो हेल्थ थोड़ी सी खराब हो सकती है, पुरी बॉड़ी में पेन रह सकता है, और थोड़ा सा एंगर बढ़ सकता है, तो वहां थोड़ा कंट्रोल करने की ज़रूरत है, जॉब की बात करें, तो जॉब को लेकर कोई नया कॉंट्राक्ट साइन कर सकते हैं, कोई नया ओफर आपको मिल सकता है, लेकिन आप उस पर सोचेंगे, विचार करेंगे, इमिजेटली उसको लेते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं, आप उस पर विचार करते हुए दिखाई दे रहे हैं, बिजनिस के बात करें, काफी पैसे, जैसे मार्केट में डालते हूоХाय है। या किसी को काफी बड़ा उधार गोफोध आफ वह घाए हां या ले रहा है। अ भीको ने ले रहे है। रिस्क है। और आप उस रिस्क को ले रहे हो। और उससे आपको definitely lab होगा, बस थोड़ा सा अपना paper work सही रखेंगे, अन्यता आपको lab होता दिखाई ही दे रहा है, लिकिन risky move होगा, और competition में काफी लोग आपके खड़े हुए हैं, इस समय में पेट में थोड़ी problem आपको हो सकती है, कुछ लोगे तो ऐसा दिखाई दे रहे है आप कितना भी खाना खा रहे हैं, आपको फिर भी ऐसा लग रहे हैं, तो कुछ लोगे लिए भूग काफी दिखाई दे रहे हैं, investment कहीं पे आपने कर रखा है, तो उसमें से returns आपको मिल सकते हैं, लेकिन थोड़े return मिलेंगे, और आप further उसी से जादा investment करता दिखाई दे र हैं, तो एक दूसरे के साथ cooperation जो है, वो मिलता रहेगा, फैमिली लाइफ की मात करें, तो फैमिली लाइफ में थोड़ी सी burden आपको महसूस हो सकती है, जैसे आप ही के ओपर सारा burden डाला जा रहा है, आप ही से सारा काम कराया जा रहा है, या आप ही को हर चीज के लिए responsible ठहरा सकता है, तो इस तरीके की फीलिंग आपको फैमिली मेंबर से हो सकती है, एजुकेशन की बात करें, तो इस समय में जो आपका ध्यान है, वो थोड़ा सा बढ़ेगा तो सही लेकिन फिर भी कही न कहीं गलत ट्रैक पे कुछ बच्चे जाते मुझे दिखाई दे रहे हैं, थो मारपीत में जगडे में इस तरह की कुछ चीजे करते हुए दिखाई दे रहे हैं, अगर आप खुदी ब्रिश्चिक राशी के अभी स्चूडेंट ही है, तो इस बुरी संगती से दूर रहेगा वरना आपको बहुत तकलीफ होने वाली है, घर में थोड़ा सा मेलोड्रामा वैए मैं, आप क्या हो सकता है किसीजे की बहुत बढ़ा एया वो अथ दिखाई के नहीं ऐस दिखाये रहे हैं अगर किसी तरीके की लोग नहीं जानते हैं को पुछ आप चाहते हैं लोग नहीं जाने तो अफ्लीजत घ़्ाय बोले जोच थिंजर है कोई व्यक्ति तो जरूर अपमें नजर रखे हुए अनुराशी बालो चली जानते हैं यह हफ्ता आपके लिए क्या ले करके आएगा इसमें दिखाई दे रहा है जैसे कोई निमंतरन आपको मिल रहा है कोई इन्वाइट आपको मिल रहा है और इंविटेशन को देख करके तो डहीं बालो जाते हैं और इसमें में मैं थोड़ा चले जानए एक मन है लिएगान आपको जाना है तो एसा कुछ इसक्राशन हम भीटेशन को ले करके जाना नहीं चाहते हैं और इस्विशे को लेकर बहुत कंफीज्ट गन मुझे यह सा लगता आपको जाना जाहीए है आप अपने आपको इंजोई करे ही आएंगे, आपको अच्छा लगेगा, इसी कोई डर की बात नहीं है तोड़ा सा अगर आपको लगता है इमोशनल हो जाएंगे वहां जा करके तो भी कोई बात नहीं है, सब यूमन है हम आप जा सकते हैं, कोई दिकर्त नहीं है जॉब की बात करें तो कहीं दूर से कोई आपको ऊफर मिल सकता है जॉब के लाएं या काम के लिए बता सकता है कि वहां पीकाम है, लेकिन वह बहुत दूर है तो इपेंड्स कि आपकी सिचुएशन क्या है और आप उस काम को लेना चाहते हैं या नहीं लेना चाहते हैं लेकिन अपरचुनिटी तो अच्छी ही दिखाई दे रही है अगर आपके वर्क प्लेस पे बात करें तो वर्क प्लेस पे मेहनद बहुत जादा होगी और उसका अप्रिसीएशन जो है वो इतना नहीं होगा यानि कि काम बहुत जादा कराया जाएगा पैसा आपको देगा रही कोई और एक्स्ट्रा काम का तो पैसा मिलता नहीं दिखाई तरीके से आपका इस हमता दिखाई दे रहा है एक उनेक्सपेक्टेड न्यूस आपको मिल सकती है को एक्सपेक्टेड आपका काम एक्टम हो जाएगा या कोई अचानक से होगा जो आप बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं आप छोड़ चुके उसको कि यह नहीं हो तो वहां थोड़ आपको केरफुल रहनी की ज़रूरत है अपना थोड़ा सा अपना आपको अपनी वानी को थोड़ा इस समय में सभालेंगे जिनके फैमिली लाइफ में भी थोड़ा आप एंडाउन होता दिखाई देरा है कुषी के भी कुछ मोमेंट्स आएंगे लेकि आ स्टुडेंट्स का देखें तो स्टुडेंट्स कुछ ऐसा कारी कर सकते हैं जहां लोग उनको देखेंगे जहां लोग उनको एप्रिशियेट करेंगे आपको कोई अग्जाम या कोई टेस्ट आपका हो सकता है या अच्छा अपना प्रेजेंटेशन कर सकते हैं लोग देख या कोई आप मेंटोर है आपके तो वहां आपको कोई व्यक्ति मिल सकता है जो कि आप ही की जैसे है मतलब फ्रेंड आपके किसी कोर्स में या किसी एडुकेशन परपस में कोई दिखाई दे रहा है और यह जो फ्रेंडशिप है आपके लॉंग रास्टिंग रहेगी एक दूसरे को आप सपोर्ट करेंगे धन के बात करें तो धन आपका सही बना रहेगा अच्छे से मैनेज भी कर पाएंगे पता हैं कितना खर्चा करना है कितना किस पर करना यह सारी चीजे आपको आइडिया बना रहेगा इस समय थोड़ासा अक्ल्स कि तरफ आपका थोड़ा सा नियुमरोलोजी की तरफ स्पेशली आपका जो रुजहान है वो बढ़ सकता है कुछ लोग ध्यान साधना भी प्रारंब कर सकते हैं इस समय में लेकिन मन जो है आपका बहुत जद आपको परिशान करेगा ध्यान करने बैठोगे तो सब बहुत फुर्ट को बढ़ साथ काना खाना खाना आपको शुट नहीं करेगा तो वहां थोड़ा सा पाईसी फूट से बचने की ज़रूरत है जादा खाने से ज़रूरत है वरना पेट में दोड़ी दिक्कत रहें कि और साथी आइस में थोड़ी प्रबलम आती दिखाई दे रहे है आइसाइट अपनी जरूर चेक कराएं अगर सरदर की प्रॉब्लम है तो दोनों आइस में ही थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम आपको दिखाई दे रहा है मकराशी वालो चली चानते हैं यह हफता आपके लिए क्या लेकर के आएगा इस हाटे में एक तो दिखाया दे रहा है कि कोई व्यक्ति हैं जो आपको फसाने की कोशिष करेंगे लेकि़ अपने ही चक्र भीव में फस जाएंगे आपको और तमाशा देखना है थोड़े समय के लिए ईससा लग सकता है जिसे ठ्रैप हो गए है पता नहीं आगे क्या होगा, लेकिन चिंता मकरी, भगवान आपके साथ हैं, सबते आपके साथ हैं, कोई भी दिक्कर आपको नहीं आने वाली है, जौब की बात करीं तो जौब में दिखो, चीजे तो अची हैं लेकिन आप थोड़ा सा रिस्क लेने से डरेंगे इस समय में, आपको कोई नई उपरचुनिटी आ सकते हैं, कुछ एक्स्ट्रा जॉब के अंदर ही कुछ एक्स्ट्रा कमाई करने का उप्शिन बन सकता है लेकिन आप जो है रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, आप अपने मन में एक शांती सी बना लिए आपने जहां है वही ठीक हैं, अब इससे दादा कुछ नहीं चाहिए, सब बढ़िया चल रहा है तो ऐसी कुछ फीलिंग्स की वज़े से रिस्क नहीं लेंगे, तो आपके हाथ से मौका जा सकता है तो थोड़ा सा रिस्क फैक्टर बढ़ाओ, स्टेबल मत बनो, आपके लिए बेटर ही ऑपरचुनिटी जो है वो आने वाली है अगर हम बिजनिस की बात करें, तो बिजनिस की अंदर थोड़ा सा ध्यान दखेंगे, पैसा तो बहुत आ रहा है इस अफ्ते में, लेकिन उस पैसे की साथ साथ कोई प्रॉब्लम भी आ रहे है कोई ऐसा कस्टमर आपको तक्रा सकता है जो कि आपसे refund मांगे, या आपको बहुत ज़्यादा तंग करें, या बहुत ज़्यादा आपको धंकी दे या लड़े जहगडें, तो ऐसा कोई कस्टमर भी बिजनिस में आपको इस समय में मिल सकता है, तो उससे साथान रहेंगे, विरना पैसा तो आपको अच्छा मिलता ही रहे गा कुछ लोग अपने दुष्टी से देगे कुछ rolled over to artisticOOD कुछ लोग बेटर करने के लिए भी कुछ कर सकते हैं तु आपने लिए कुछ लिए कुछ अविज नॉपने लिए कुछ करिच सकते हैं काफी जारे लोगों की help भी आप इस हफते में कर रहे हैं, कुछ पैसा भी कुछ लोगों को दे सकते हैं, वैसे भी कुछ लोगों को समान देते वे दिखाई दे रहे हैं, उनकी help करते दिखाई दे रहे हैं, पैसों से नहीं तो अपने श्रम से, अपनी मेहनत से आप कुछ help कर कुछ लोगों के लिए कोई नया रिष्टा जो है वो आ सकता है अगर आप सिंगल है तो कुछ लोगों को कहीं दूर किसी की शादी में जाने का अवसर भी इस समय में मिल सकता है अननेसेसरी की बहस से बचेंगे कुछ लोग मुझे पता नहीं पार्किंग या ट्राफिक को लेकर के सड़क पर किसी से बहस करते हुए दिखाई दे रहें तो फाल्तों की बातों में नाफ पढ़ें थोड़ा अवाइड करें इस अफ्ते में तो जादा अच्छा है उससे वर नाक का थोड़ा ख्याल दखेंगे एक तो नाक में चोट लग सकती है या नकसीर वगेर आपको पहले सी प्रॉबलम है तो वहां दिक्कत आ सकती है कुछ नों को नाक में चोट लगता हुआ दिखाई दे रहा है छोटी से चोट है लेकिन लग सकती है इस समय में आपका लेकिन वापस से फिर से जब जाएगा रिलेशन्शिप की बात करें तो इस हफते में जादा समय रिलेशन्शिप को देते वे दिखाई नहीं दे रहे हैं मुझे ऐसा लग बहुत बिजी है और आपको पास इतना काम है कि आप कर नहीं पा रहे है कुछ लोगों को जीवन मे इस हफते में आपके साथ क्या होने वाला है इस हफते में पहले तो मुझे आप बहुत जादा आलस करते हुए दिखाई दे रहे हो आपका मन नहीं कर रहा है कुछ करने का और आप स्पेशली काम को लेकर के थोड़े लापर वाह हो रहे हैं तो उस पर ध्यान देने की जरू करने लग जाएंगे जो कि exactly तो सही नहीं है दोनों ही hand in hand चलेंगे balance में चलेंगे तभी लाब होका इस हफते में आप कुछ लोगों को पैसा देते हुए दिखाई दे रहे हैं लेकिन बहुत सो समझ के ही आप इस समय में किसी को पैसा उधार दीजिए क्योंकि वापस कोई opportunity तो बनेगी आपका चर्चा तो चलेगी कि आपके बातचीत तो होगी आपकी बारे में क्या बहुत अच्छे हैं काम अच्छा करते हैं लेकिन फिर कहीं न कहीं आपके अंदर laziness आ जाएगा तो वो तोड़ा सा मुझे लगता वर्क प्लेस से थोड़ा laziness दूर रखने या बाहर से समान आता है आपका या बाहरा भीचते हैं तो उन लोगों कुछ-कुछ लाब होता दिखाई दे रहा है लेकिन थोड़ा छूट तो जाएगा लेकिन कोई shipment आपका फस सकता है आपका कोई packet आपका order जो है वो बीच में कहीं रूख सकता है फस सकता है वो थोड़ तो वो भी दिखाई दे और अन्नेसेसरी का जगडा है कोई बड़ी बात नहीं है लव एं रिलेशनशिप की बात करें इस समय में तो उसके अंदर भागे अच्छा है अगर किसी को प्रपोस करना चाहते है तो भागे आपका साथ देगा अगर आप किसी को पसंद करते हैं तो भी अच्छा है अगर इस दौर दिखाई के लिए किसी को डूण रहे है तो इस हफते में किसी से मुलाकात कर सकते है उन अच्छ के लिए हफता जो वो बहुत अच्छ थे इर आपके अगर हम अपके जो मैरेड लाइफ उसकी बात करें तो धन को लेकर उसे संपैंड कहा आपको बहुत जादा मतलब लोगों से डिस्टेंस होते दिखाई दे रहें आपको शांती जादा पसंद होगी आपको लगेगा कुछ मुझे डिस्टर्ब ना करे अपने आप में खुश रहने की प्रवरती आपकी बढ़ जाएगी लेकिन अगर गरस्ती में हैं तो आपके ल अच्छा नहीं है इस समय में घड में आपके बहुत जादा कूड़ा बढ़ सकता है आपके थोड़े कोक्रोचिस बढ़ सकते हैं और हवा जो है बहुत जादा पत्ते वगेरा या धूल मिट्टी आपकी घर में लेकर आ सकती है जैसे जैसे हफता आगे बीतेगा तो आप थ अच्छा नहीं है तो आपके लिए लाबकारी नहीं है आपको धने की हानी या आपके प्रॉपर्टी की हानी आपको पहुचा सकता है हेल्थ की बात करें तो हेल्थ तो एसे अच्छा है अच्छा है लेकिन थोड़ा से ऊसमें लैक अफ नर्जी में ज्हूल सकते हैं इस हफते में आपके साथ क्या होने वाला है इस हफते में थोड़ा सा मुझे दबा हुआ गुस्सा आपका दिखाई दे रहा है वो बार-बार बाहर आने की कोशिश करेगा लेकिन आप अपनी धार्मिक प्रवरती से आप अपने जो भी आप अब रत उत्वास करते हैं या भगवान का कोई नाम ले रखा है आपने जो भ करना है और किस से क्या बोलना है वहां थोड़ा आपको पुश हाट करना पड़ेगा तो थोड़ा सा दबा हुआ गुस्सा आपका है तो मेरा तो सजेशन यह है पिल्लो ले लो और इस पर खूब सारी पंच करके पहले गुस्सा निकाल लो ताकि आपका सारा हफता जो है वो तो सामने वाले ने मुझे धोका दिया यह बात पहले बताई नहीं थी यह उनके नेचर की वज़े से आपको अचानक से शौक लग सकता है कि यह किस तरीके की नेचर है तो वहां थोड़ा सापको शौक की संभावना इस हफते में बनी हुई है और अगर हम आपके मैरीड ल जादी शुदर जीवन में आपको अकेला पन लग सकता है जौब की बात करें तो अगर जौब चेंज करना चाहते हैं तो इस हवते में उसकी योग बनते हैं जौब चेंज कर सकते हैं और लेकिन थोड़ा सापको इसके लिए थोड़ी जादा इंटर्व्यू देने पड़े एक अबको कुछ समान खरीद करनी चाहिए उसकी करनी क्याए थोड़ा सा अफ टीवीट करनी चाहिए थोड़ा सा जया हुआ जरूरत थोड़ा सा ठीश की बेच रहे ता कि पैसा आपका वापस आसके, भागी की बात करें, तो भागी आपको अवश्य ही आपका साथ देगा, कुछ खुशी के पल भी आपको इस हटे में जरूर प्राप्त होंगे, जाए वो अपने साथ हो, जाए किसी दोस के साथ हो, तो वो होता हुआ दिखाई दे रहा है, इंवेस तो जाए अच्छा है, क्योंकि ट्रावलिंग के बाद कहीं आप किसी के घर जाएंगे, तो भाँ भी लडाई आपका हो सकता, सामने वाला भी बहुत जैसे घुश्य में भरा बैठा, आप भी घुश्य में बहरे बैठे हो, तो उस तरीके से से आमने सामने आके जादा आर् इस समय में, जो मदर्स हैं वो अपने बच्चों के लिए थोड़ी जादा ही प्रोटेक्टिव हो जाएंगे, बहुत जादा उनको प्यार देना चाहेंगे, नर्चर करना चाहेंगे, तो उनके लिए थोड़ा सापका इस हफते में बढ़ा रहे का, हैल्थ की बात करें, तो जाएंगे, जाएंगे, तो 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 थोड़ा सा वेटिंग तो आपको करना पड़ेगा, यह जैसे ही जगे की सही विवस्ता हो जाती है, या कोई प्रोग्राम बनता है, आपके शहर आने का, आपको अपने चानल के माद्यम से हम सूचित जरूर करेंगे, और आपसे मुलाका भी जरूर करेंगे चिंता मत करो गुरुमा की उमर अभी बहुत लंबी है बहुत हारी खुंलिया देखनी है बहुत लोगों की सहायता करनी है और पूरा जीवन हमारा उसी कारे के लिए है आप सभी को आशिर्वात देते हो यह जो जून का आखरी हफता है आपके लिए झाल झाल